साथियों महा मिलावट के इस कॉंग्रेसी कल्चर ने सरफ हमारी परंपराओं को नहीं नुक्षान पहुचाया डिफेंस को भी उन्होंने कमजोर किया है हमारी एकोनोमी को भी तबाह करने में कोई करोर कसर नहीं छोड़ी है देश के बैंकिंग सेक्टर को तो ये लोग 2014 में वेंटी लिटर पर छोड़ करके गए थे साथियों आप इसे अच्छी तरह समझ सकते हैं क्योंकि हमारा मंगलूरू और उडिपी ये तो देश की बैंकिंग छेतर के धरोहर रहा कॉंग्रेस के नामदारों ने फोन बैंकिंग का ऐसा खेल खेला कि बैंक बरबाद हो गए साथियों जितना लोन देश के बैंकों ने आजादी से लेकर के दो हजार चे तक दिया अब विचार करिए आजादी से दो हजार चे ने करीब करीब साथ साल साथ साल में बैंकों ने जितना लोन दिया इनों ने 2006 से 2014 उससे भी दो गुना लोन दे दिया बताईए कितना कमिशन निकला होगा यह तो जांच करने पर पता चलेगा आप बताईए क्या बैंकिंग व्यवस्ता ऐसे चलती है साथियों चौकिदार ने इस खेल को बंद कर दिया इसलिए इन में बगदण बच गई है आप मुझे बोलिए चौकिदार ने एक काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए यह खेल बंद होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए भाग रहें भाग रहें लेकिन भाग भाग करके जाएंगे कहा यह मोदी है दुनिया में दुनिया में कहीं पर भी छिपे यह चौकिदार उनको ला करके रहेगा